हेलो बच्चों, welcome back in my YouTube channel. बच्चों आज का हमारा टॉपिक है क्वांटाइजेशन ऑफ charge. तो पहले हम क्वांटाइजेशन ऑफ charge को समझेंगे, जब हम ये समझ में आ जाएगा तो इसकी डेफिनेशन अपने आप बहुत ईजिली क्लियर हो जाएगी। ओके, तो पहले समझते हैं what is quantization of charge. Okay, तो बच्चों जैसा कि हम जानते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन पे जो charge प्रेजेंट होता है वो कितना होता है, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, क्वांटाइजेशन ऑफ charge क्या कहता है कि किसी भी बॉडी पर जो charge प्रेजेंट होगा वो या तो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होगा या फिर इसका डबल होगा 2 into one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, 3.2 into ten to the power minus nineteen coulomb, या फिर इसका 3 टाइम्स होगा। 3 times meaning 3 into one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, equal to 4.8 into ten to the power minus nineteen coulomb के इक्वल हो जाएगा। मतलब इसके बीच में कहीं पर भी प्रेजेंट नहीं हो सकता। 3.2 into ten to the power minus nineteen coulomb और 4.8 into ten to the power minus nineteen coulomb के बीच का अगर कोई भी charge है वो किसी भी बॉडी पर प्रेजेंट नहीं हो सकता। ओके, अगर किसी भी बॉडी पर charge अगर प्रेजेंट होगा तो या तो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होगा, या इसका 2 टाइम्स हो जाएगा, ठीक, या फिर इसका 3 टाइम्स हो जाएगा, या फिर इसका 4 टाइम्स हो जाएगा, या फिर इसका फिफ्थ टाइम्स हो जाएगा, या फिर इसका 6 टाइम्स हो जाएगा, ठीक है, एंड सो ऑन। तो यही क्या है बच्चों, क्वांटाइजेशन ऑफ charge. तो इसको बच्चों मैथमेटिकली किस तरीके से लिखते हैं, इस तरीके से, charge present on a body equal to Q equal to plus minus N E। यहाँ पे n का मीनिंग क्या है बच्चों, n equal to हो जाएगा 1 2 3 4 and 5 and so on, ठीक है। और E का मीनिंग इक्वल टू हो जाएगा 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. तो बच्चों इस तरीके से किसी भी बॉडी पर जो charge प्रेजेंट होगा वो Q equal to क्या हो जाएगा, प्लस माइनस वन ई हो जाएगा, या फिर equal to plus minus two E हो जाएगा, या
Plus minus three E and so on. यहाँ पर ई की वैल्यू क्या है, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb.
तो बच्चों कहीं पर भी जो charge है वो वन अपॉन टू ई नहीं प्रेजेंट हो सकता, ठीक है, ये नहीं प्रेजेंट हो सकता, या फिर कह सकते हैं थ्री अपॉन टू ई नहीं प्रेजेंट हो सकता, ठीक है, ये प्रेजेंट नहीं हो सकता। अगर charge प्रेजेंट होगा तो या तो वन ई होगा, या टू ई होगा, या फिर थ्री ई होगा, या फोर ई होगा एंड सो ऑन, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको ई का मतलब बता चुका हूँ क्या है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb.
तो आई होप बच्चों अब आप quantisation of charge को समझ चुके होंगे कि what is quantization of charge. तो अब इसकी डेफिनेशन को देख लेते हैं। तो बच्चों इसकी डेफिनेशन क्या कहती है? The charge present on a body is always integral multiple of electron. ठीक है, इसको मैथमेटिकली कैसे प्रेजेंट करेंगे? Mathematically charge on a body Q equal to plus minus N E. ठीक है, मतलब charge जो हो सकता है वो पॉजिटिव भी हो सकता है और निगेटिव भी हो सकता है। Where n is an integer and E is the electronic charge. N is an integer का मीनिंग क्या हुआ? N equal to 1 2 3 4 5 6 and so on. ठीक है, E is the electronic charge. तो यहाँ पे E equal to कितना हो जाएगा? 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. तो बच्चों ये डेफिनेशन है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। Thank you.